क्या किडनी रोगी टिंडे खा सकते हैं? टिंडे की सब्जी बेशक सभी लोगों को अच्छी ना लगती हो, लेकिन कई लोग ऐसे भी हैं जिन्हें टिंडे खाने काफ़ी पसंद होते हैं। जिन्हें टिंडा पसंद नहीं उन्हें हम बता दें कि टिंडे में ऐसे कई गुण हैं जो आपको स्वस्थ बनाने में मदद करते हैं। टिंडा आपके पाचन तंत्र को भी ठीक रखने के साथ-साथ आपके इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाने का भी काम करता है। और इतना ही नहीं, इसमें कैरोटीनॉइड्स, एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीऑक्सीडेंट के गुण भी मौजूद हैं जो हमारे शरीर में blood pressure को कंट्रोल करने के साथ-साथ कई सारी परेशानियों से आपको दूर रखते हैं। तो चलिए आज हम आपको अपने channel kidney treatment without dialysis के माध्यम से टिंडे के कुछ फायदे बताते हैं और साथ ही हम ये भी जानेंगे कि क्या किडनी रोगी इसका सेवन कर सकते हैं। चलिए शुरुआत हम किडनी से ही करते हैं। किडनी को स्वस्थ बनाने के लिए टिंडा काफ़ी फायदेमंद होता है। टिंडे का सेवन आपके शरीर से टॉक्सिन्स को बाहर करने में मदद करता है, क्योंकि टिंडे में सही मात्रा में पानी होता है जो आपके यूरिन की मात्रा में कमी नहीं आने देता। इसके साथ ही ये आपकी किडनी में स्टोन की समस्या को दूर करने के लिए भी एक अच्छा उपाय है और इसके सबसे खास बात यह है कि इसका सेवन किडनी के मरीज भी कर सकते हैं। आइए जानते हैं इसका दूसरा फायदा। टिंडा यानी कि apple gourd खाने में हल्का होता है और इसको पचाना भी आसान होता है। इसमें फाइबर सही मात्रा में पाए जाते हैं जिससे यह जल्दी डाइजेस्ट हो जाता है। टिंडे को एक औषधि के रूप में भी माना जा सकता है क्योंकि यह आपके शरीर को कई सारी बीमारियों से बचाता है। टिंडे का सेवन आपको हाई blood pressure की समस्या से दूर रखता है, जिससे आपकी किडनी पर किसी भी प्रकार का कोई दबाव नहीं पड़ता। जैसा कि हमने आपको अभी बताया कि टिंडे में सही मात्रा में पानी होता है जो आपके शरीर में टॉक्सिन्स को बढ़ने नहीं देता, साथ ही ये यूरिन की मात्रा को भी प्रभावित करता है। तो इससे आपके शरीर में जमा गंदगी यूरिन के माध्यम से बाहर निकल जाती है और जब ऐसा होता है तो इससे आपका ब्लड साफ रहता है और साफ ब्लड को किडनी सही से फिल्टर कर पाती है, जिससे आपका blood pressure सामान्य बना रहता है। इसका तीसरा फायदा यह है कि टिंडे का सेवन आपको यूरिन संक्रमण की समस्या से दूर रखता है। टिंडे की तासीर ठंडी होती है, साथ ही ये आपके यूरिन की मात्रा को भी बढ़ाता है, जिससे आपका सही मात्रा में यूरिन रिलीज होता है और आप यूरिन संक्रमण के खतरे से दूर रहते हैं। इसके साथ ही टिंडे का सेवन आपको diabetes की समस्या से भी दूर रखता है। टिंडे में कैलोरीज कम होती हैं और साथ ही फाइबर सही मात्रा में होता है जो आपके ब्लड में शुगर के स्तर को बढ़ने नहीं देता, जिससे आप diabetes के खतरे से बचे रहते हैं और आपकी किडनी भी सही रहती है। टिंडे का सेवन आपके ब्लड में कोलेस्ट्रॉल को बढ़ने नहीं देता, जिससे आपका हार्ट स्वस्थ रहता है। टिंडे में एंटीऑक्सीडेंट के गुण होते हैं जो कैंसर सेल्स को बढ़ने नहीं देते। पुरुषों को टिंडे का सेवन काफ़ी फायदेमंद होता है, इससे वह प्रोस्टेट कैंसर से बचे रहते हैं। टिंडा खाने में हल्का होता है तो इससे पेट से जुड़ी समस्या नहीं होती और आप कॉन्स्टिपेशन जैसी परेशानी से भी दूर रहते हैं। टिंडे में पाए जाने वाला ओमेगा थ्री फैटी एसिड आपके दिमाग को एक्टिव रखता है, साथ ही हाथों पैरों में आई हुई सूजन को भी दूर करता है।
टिंडा ना सिर्फ आपकी सेहत बल्कि आपकी सुंदरता को भी निखारता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट के गुणों के साथ-साथ पानी की पर्याप्त मात्रा होती है जो आपके बालों को स्वस्थ बनाए रखने में मदद करती है। टिंडे में सही मात्रा में पानी होता है जो आपके बालों की जड़ों को रूखेपन से बचाता है, जिससे आपके बाल बेजान नहीं होते और बालों का झड़ना भी कम होता है। तो ये थे टिंडे के कुछ फायदे जिसका सेवन आपको किडनी की समस्याओं से दूर रखता है। तो आज के लिए बस इतना ही, हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक और शेयर करना ना भूलें और अपने विचार और सुझाव हमें कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं। कर्मायुर्वेदा में कुशल डाइटिशियन मौजूद हैं जो आपको आपकी रिपोर्ट के हिसाब से ही डाइट की जानकारी देते हैं। अगर आप Dialysis और किडनी ट्रांसप्लांट की समस्या से दूर रहना चाहते हैं तो इसके लिए आप कर्मायुर्वेदा उपचार केंद्र से संपर्क कर सकते हैं।